Hello everyone and welcome back to our YouTube channel Savvy Forensics. So friends, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Petchial & Pontine Haemorrhage की। बेसिकली ये तो हम समझेंगे ही, लेकिन इसके अलावा और बहुत सारे इस वीडियो में हम इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को डिस्कस करेंगे जो कि आपके जो सेक्शन ए वाला पोर्शन है वहाँ से बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है, जो आपका फैक्ट का सिलेबस है उसी के अकॉर्डिंग मैं बात कर रही हूँ। तो उस अकॉर्डिंग काफ़ी सारे questions हैं, काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं बेसिकली जिसको हम डिस्कस करेंगे। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। और यहाँ पर पहले तो हम जो आपका Petchial & Pontine Haemorrhage होता है उसको डिस्कस करेंगे, इसके बाद में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स को देखेंगे। सबसे पहले अगर हम बात करें Petchial Haemorrhage की, तो Petchial Haemorrhage को हम टार्ड्यूज स्पॉट भी कहते हैं। तो ये अदर नेम बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अब अगर हम बात करें कि ये होता क्या है, तो जब आपने स्किन देखी होगी तो उसमें रैश लाइक आपको स्ट्रक्चर्स कुछ दिखते हैं। जनरली नॉर्मल नहीं देखने को मिलता है। कोई हैंगिंग का केस है, कोई स्ट्रैंगुलेशन का केस है, कोई आपका ट्रोमेटिक एस्फिक्सिया का केस है, जहाँ पर आपका बहुत ज़्यादा वेनस पे जो आपकी वेन्स रहती हैं उस पर बहुत ज़्यादा प्रेशर अप्लाई हुआ है, बहुत ज़्यादा डिस्टेंशन हुआ है, बहुत ज़्यादा स्ट्रेचिंग हुई है, जो आपकी थिन वॉल हैं वो रप्चर हो गई हैं, जो कि आपकी पेरिफेरल वेसल्स हैं वो रप्चर हुई हैं, जो कैपिलरीज हैं वो रप्चर हुई हैं, उनमें ब्रेकेज हुआ है, जो आपके अनसपोर्टेड टिश्यूज़ होते हैं उसमें कोई ब्रेकेज देखने को मिला है, तो उसकी वजह से जो आपकी स्किन रहती है उस पर आपको बहुत सारे रैश लाइक स्ट्रक्चर्स दिखते हैं, रैश लाइक का शॉवर आपको दिखता है। तो ये बेसिकली जितना भी डैमेज होता है ये इंटरनल होता है, तो उसकी वजह से बहुत सारे पैचेस की तरह से आपको आपकी स्किन पे कुछ नज़र आता है। तो वो जो पैचेस नज़र आते हैं उसी को हम बोलते हैं Petchial Haemorrhage. हैमरेज का बेसिकली मतलब होता है कि आपके जो बॉडी है तो बॉडी में इंटरनल ब्लीडिंग हुई है, जो आपकी वेन्स हैं, जो आपकी आर्टरीज हैं, कैपिलरीज हैं, टिश्यूज़ हैं, उसमें कोई ना कोई रप्चर हुआ है, तो वो आपका हैमरेज कहलाता है। और जब ये पैचेस के फॉर्म में होता है तो इसको हम बोलते हैं Petchial Haemorrhage. इसका अदर नेम होता है टार्ड्यूज स्पॉट। तो यहाँ पर ये आपके कुछ सिम्टम्स कह सकते हैं जो कि आपको डायग्नोसिस करने पर ये सारी फीचर्स वहाँ से आपको निकल कर मिलते हैं। पहला तो रहता है बैक्टीरियल एंडोकार्डाइटिस, सेकंड है आपका मेनिंगोकोकल सेप्टिसीमिया, नेक्स्ट है आपका ब्लड डिस्क्रेसिस, नेक्स्ट है परप्यूरा या फिर हीमोफीलिया, उसके अलावा कोरोनरी थ्रोम्बोसिस। तो ये सारे कुछ आपके, अ, बेसिकली रीज़न रहते हैं, कह सकते हैं कि ये रीज़न है जिसकी वजह से आपको Petchial Haemorrhage देखने को मिलता है।
ये जो आपका मेनिंजोकोकल सेप्टिसीमिया है, ये एक तरह का बैक्टीरिया है। एंडोकार्डाइटिस भी एक तरह का बैक्टीरियल इन्फेक्शन होता है। ये सारे आपके ब्लड डिसऑर्डर्स होते हैं। जैसे कि हीमोफीलिया के बारे में आप सभी को पता होगा कि जहाँ पर आपका ब्लड क्लॉटिंग जो रहती है वो नहीं हो पा रही होती है, ठीक है। कोरोनरी थ्रोम्बोसिस क्या है कि जो आपकी आर्टरीज होती हैं जो आपकी, तो उसमें जो ब्लड रहता है वो जो फ्लो करता है, तो फ्लो में क्या रहता है कि काफ़ी बार कुछ उसमें प्रॉब्लम क्रिएट हो जाती है, जो उसमें एक क्लॉट टाइप का बन जाता है आपकी वेसल्स के अंदर, तो वो आपका कोरोनरी थ्रोम्बोसिस कहलाता है, ठीक है। तो ये सारे आपके बेसिकली कह सकते हैं कि रीज़न होते हैं जिसकी वजह से आपको पैचियल हैमरेज देखने को मिलता है। और ये किस किस रीज़न में आपको किस किस कंडीशन में देखने को मिलेगा? Hanging, strangulation and traumatic asphyxia. अभी ये हैंगिंग, स्ट्रैंगुलेशन और ट्रोमैटिक एस्फिक्सिया क्या होता है, उम्मीद करती हूँ आप सभी को पता होगा, बट अगर नहीं पता है तो मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगी जहाँ पर एस्फिक्सिया और उसके कितने टाइप्स होते हैं उनको हम पूरा डिस्कस करेंगे, ठीक है। अब हम आगे चलते हैं और नेक्स्ट है आपका पॉन्टीन हैमरेज। तो पॉन्टीन हैमरेज क्या होता है? ये एक तरह का आपका इंट्राक्रेनियल हैमरेज होता है। जो आपका क्रेनियम रहता है, आपका स्कल है, स्कल के अंदर आपका ब्रेन अवेलेबल है, तो वो आपका क्रेनियम जो रहता है उसके अंदर जब हैमरेज होता है, उसके अंदर जब आपकी जो टिश्यूज़ रहते हैं उसमें डैमेज कॉज होता है, इंटरनल ब्लीडिंग होती है, ब्रेन स्टेम और पोन्स वेरोलाई, ठीक है, ब्रेन स्टेम और पोन्स वेरोलाई ये आपके ब्रेन का पोर्शन होता है, तो उसमें अगर कोई डैमेज होता है तो वो आपका पॉन्टीन हैमरेज कहलाता है। ये जनरली जो हाई ब्लड प्रेशर के पेशेंट्स होते हैं उसमें देखने को मिलता है। और कई बार ये जो नेचुरल इंट्राक्रेनियल हैमरेज रहता है पोन्स वेरोलाई में, ये आपका प्रेसिपिटेट भी कर जाता है एक्सीडेंटल फॉल या फिर ट्रैफिक एक्सीडेंट की वजह से, जिसकी वजह से जब आपकी जो हेड इंजरी होती है उसमें ये चीज़ आइडेंटिफाई कर पाना बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट हो जाता है कि ये ब्रेन में कोई हैमरेज हुआ है या नहीं हुआ है, ठीक है। तो ये आपका हो गया पॉन्टीन हैमरेज। इसको हम पॉन्टीन हैमरेज का दूसरा नाम भी कह सकते हैं, जो इंट्राक्रेनियल हैमरेज है ये पॉन्टीन हैमरेज का सेकेंड या फिर अदर नेम हो जाता है, ठीक है। तो पैचियल और पॉन्टीन हैमरेज क्या होता है इसको हमने देख लिया। उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको सारी चीज़ों में बहुत अच्छे से क्लैरिटी मिली होगी। अब यहाँ पर कुछ आपके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला आपका जो पॉइंट बन जाता है वो ये बन जाता है, मैं आपसे क्वेश्चन पूछ रही हूँ, अगर आपको आंसर पता होगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में दे देंगे, ठीक है। पहला तो क्वेश्चन ये है कि बोन वुमेन के नाम से कौन जाना जाता है, क्या आपको पता है? अगर पता है तो अच्छी बात है, और ये आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। तो बोन वुमेन जो रहती हैं ये आपकी हैं एक साइंटिस्ट थी डॉक्टर क्लिया कॉफ। तो इन्होंने क्या किया था, बोन का यूज़ करते हुए बहुत सारे केसेस को सॉल्व किया था। इसी वजह से डॉक्टर क्लिया कॉफ को बोन वुमेन के नाम से जाना जाता है। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको आप थोड़ा सा ध्यान में रख लेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है फाउंडर ऑफ क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन। जो क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन है उसके फाउंडर कौन है? crime scene investigation आप सभी को पता है सीएसआई, तो उसके इन्वेस्टिगेशन के फाउंडर कौन है? क्रिमिनल इन्वेस्टिगेशन के फाउंडर हैं आपके हेनरी फील्डिंग।
ठीक है, H E N R Y F I E L D I N G, Henry Fielding. तो ये नाम जितने भी बता रही हूँ ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इनको थोड़ा सा अपने दिमाग में बिठा लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका पॉल कर्क। पॉल कर्क ये एक साइंटिस्ट थे। अब इन्होंने क्या काम किया है, इन्होंने एक बुक लिखी है और उस बुक का नाम है क्राइम इन्वेस्टिगेशन। बुक का नाम है क्राइम इन्वेस्टिगेशन। तो ये जितना भी मैं बुक्स बता रही हूँ ये सारी बुक्स इंपॉर्टेंट है आपके फैक्ट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से और आपके नेट के एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से भी। तो दोनों चीज़ों को बहुत अच्छे से, जितने भी पॉइंट्स यहाँ पर हम फैक्ट के लिए डिस्कस कर रहे हैं ये सारे पॉइंट्स आपके नेट के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। तो दोनों तरह से इसको बहुत अच्छे से पढ़िएगा। तो पॉल कर्क ने एक बुक लिखी थी, उस बुक का नाम था क्राइम इन्वेस्टिगेशन। किस ईयर में लिखी थी? 1953। 1953 में इन्होंने बुक लिखी थी, ठीक है। नेक्स्ट टर्म है आपका कॉर्पस डिलेक्टी। तो कॉर्पस डिलेक्टी उम्मीद करती हूँ सबको पता होगा। बेसिकली ये क्वेश्चन आपके जो फैक्ट का एग्जाम हुआ था 2018 में वहाँ पर पूछा भी गया था। तो कॉर्पस डिलेक्टी का क्या मतलब है? बेसिकली इसका अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो establish that crime has actually been committed, या फिर हम इसके बाद कह सकते हैं कि बॉडी ऑफ क्राइम, जो क्राइम का मेजर बॉडी होती है, बॉडी का मतलब है कि जहाँ पर फिजिकल एविडेंसेस प्रेजेंट है, जो एक मेजर पोर्शन है क्राइम सीन का, जिसकी वजह से हम ये प्रूव कर सकते हैं कि ये पर्टिकुलरली क्राइम हुआ है, मतलब ये फोर्ज क्राइम नहीं है, सिर्फ, अ, दिखाने के लिए नहीं है, ये एक्चुअल क्राइम हुआ है, तो वो चीज़ आपकी कहलाती है कॉर्पस डिलेक्टी। ठीक है, सिंपल सी डेफिनेशन है, to establish that crime has actually been committed. और जो आपका एग्जाम था तो वहाँ पर क्वेश्चन का जो आंसर था वो था बॉडी ऑफ क्राइम। दोनों का मतलब वही है, बस थोड़ा सा उसको समझने की बात है। नेक्स्ट यहाँ पर अब बात कर लेते हैं, एक साइंटिस्ट हैं आपके, बेसिकली एक साइंटिस्ट थे आपके हैंस ग्रॉस, ये नाम सभी ने सुना होगा। तो इनसे रिलेटेड काफ़ी सारे पॉइंट्स हैं जिसको हमें डिस्कस करना है। तो इन्होंने जो हैंस ग्रॉस हैं, इन्होंने क्रिमिनलिस्टिक टर्म को डिराइव किया था। किस टर्म से डिराइव किया था? क्रिमिनलिस्टिक से ही। तो यहाँ पर हर जगह पर आपका सी का यूज़ होता है, तो इस टर्म को इन्होंने डिराइव किया था किससे? क्रिमिनलिस्टिक से ही, जहाँ पर सी की जगह पर आपका के हो जाएगा, क्रिमिनलिस्टिक। ठीक है, ये थे कौन? ये एक ऑस्ट्रिया के क्रिमिनल जूरिस्ट एंड क्रिमिनोलॉजिस्ट थे। ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि ये क्रिमिनोलॉजिस्ट थे। उसके अलावा इनको फादर बोला जाता है। फादर किसका बोला जाता है? क्रिमिनलिस्टिक्स का। फादर ऑफ क्रिमिनलिस्टिक्स कौन है? Hans Gross. इसके अलावा इनकी एक बुक भी है, उस बुक का नाम क्या है? Criminal investigations a practical book. Criminal investigations a practical book, ये इन्होंने कब लिखी थी? 1893 में। तो ये हो गया आपके हैंस ग्रॉस से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स। ठीक है, अब यहाँ पर कुछ और भी डिस्कस कर लेते हैं। बेसिकली कुछ इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं, वो टर्म्स कौन से हैं? पहला तो आ जाता है आपका एम्बेजलमेंट। एम्बेजलमेंट का अगर हम सिंपल सा मीनिंग समझें तो एम्बेजलमेंट का मतलब होता है थेफ्ट या फिर चोरी करना या फिर मिसअप्रोप्रिएशन करना, मतलब किसी चीज़ में आपके कुछ अमाउंट है, कुछ फंड है तो उसमें कुछ चेंजेस करना। सो बेसिकली अगर कोई इंडिविजुअल कुछ मनी को या प्रॉपर्टी को स्टील करता है, उसको चुराता है, तो वो आपका एम्बेजलमेंट कहलाता है और ये इस तरह के एम्बेजलमेंट केसेस भी होते हैं। नेक्स्ट टर्म है आपका मनीला एनवेलप। तो ये मनीला एनवेलप क्या होता है? तो ये एक तरह का ड्यूरेबल एनवेलप है जिसको मनीला हेम्प से बनाया गया है। ठीक है, तो ये क्या है? ये एक तरह का एनवेलप है जो कि ड्यूरेबल एनवेलप है जिसका फॉर्मेशन मनीला हेम्प से किया गया है और इसका डेरिवेशन जो है, मतलब इसको डिराइव कहाँ से किया गया है? बनाना की एक स्पीशीज़ होती है जो कि फिलीपींस में पाई जाती है। तो उसके जो फाइबर्स रहते हैं वो बहुत ज़्यादा टफ होते हैं। जो बनाना होता है, केला होता है खाने वाला, तो उसी की एक स्पीशीज़ जो कि फिलीपींस में पाई जाती थी ओरिजिनली, उसके फाइबर्स बहुत टफ होते हैं, तो उसका यूज़ करते हुए वो आपका जो बनाया गया था वो मनीला हेम्प। तो वो बेसिकली मनीला हेम्प कहाँ से एक्सट्रैक्ट किया? बनाना से, और उससे बनाया गया आपका मनीला एनवेलप। अब ये जो आपका मनीला हेम्प रहता है, मनीला हेम्प है, इसको हम और क्या-क्या कह सकते हैं? इसको हम कहते हैं abaca, A B A C A. Next नाम है इसका मूसा टेक्सटाइलिस। ठीक है, मूसा टेक्सटाइलिस। तो ये दोनों ही नाम हैं इसके मनीला हेम्प के। और जो मनीला हेम्प है इसकी रोप्स भी बनाई जाती हैं जो कि जनरली जो शिप रहते हैं उसमें यूज़ करा जाता है। जितने भी शिप रहते हैं उसमें जो रोप यूज़ करी जाती है उसमें जो आपका मनीला हेम्प रहता है उसकी बनाई हुई रोप्स को यूज़ करते हैं। ठीक है, तो ये मनीला एनवेलप समझ में आया होगा आपको। नेक्स्ट यहाँ पर है आपका बूचर पेपर। बूचर पेपर क्या होता है आपको नाम से समझ में आ रहा होगा। सो, ये एक तरह का पेपर होता है जिसका यूज़ करा जाता है जितना भी रॉ मीट या फिर फिशेज होती हैं तो उनको पैक करने के लिए ताकि वो फ्रेश रहें। रॉ मीट या फिर फिशेस को पैक करने के लिए बूचर पेपर यूज़ करा जाता है जिससे कि जितने भी एयरबॉर्न कंटामिनेंट्स होते हैं, फ्लेवर कंटामिनेशन करते हैं, तो उन सबसे बचाया जा सके। तो अब इसमें इम्पॉर्टेंट क्या है, इसमें तो ऐसा कुछ जानने वाला नहीं था, बट इसमें डिफरेंट ये है कि बूचर पेपर से कुछ और हम इम्पॉर्टेंट पढ़ेंगे। सो बेसिकली इसको बनाने के लिए इसको हम क्राफ्ट पेपर, पहली बात तो इसका दूसरा नाम इसको क्राफ्ट पेपर भी कहते हैं, K R A F T, इसको हम क्राफ्ट पेपर भी कहते हैं। और इसका फॉर्मेशन हम कैसे करते हैं, कुछ केमिकल पल्प का यूज़ करते हुए क्राफ्ट प्रोसेस का यूज़ करते हैं, क्राफ्ट प्रोसेस हम करते हैं। अब इंपॉर्टेंट यहाँ पर यही है कि क्राफ्ट प्रोसेस क्या होता है। तो क्राफ्ट प्रोसेस को हम क्राफ्ट पल्पिंग या फिर सल्फेट प्रोसेस भी कहते हैं। इसको थोड़ा सा मैं क्लैरिटी के साथ में यहाँ पर लिखूँ ताकि आपको समझ में आए। क्राफ्ट प्रोसेस या फिर क्राफ्ट पल्पिंग या फिर सल्फेट प्रोसेस। तो ये सारे ही नाम आपके क्राफ्ट प्रोसेस के होते हैं। अब इसमें होता क्या है, ये बेसिकली जो वुड रहता है उस वुड को वुड पल्प में कन्वर्ट करने की प्रोसेस होती है। जो आपकी क्राफ्ट प्रोसेस है, क्राफ्ट पल्पिंग है, सल्फेट प्रोसेस है, ये क्या होता है, ये प्रोसेस होती है एक जो कि आपकी जो वुड होती है उसको वुड पल्प में कन्वर्ट करने के लिए यूज़ करा जाता है। तो ये क्वेश्चन आपके लिए इम्पॉर्टेंट है कि क्राफ्ट प्रोसेस क्या होता है, या फिर सल्फेट प्रोसेस क्या होता है, या फिर क्राफ्ट पल्पिंग क्या होता है। और इसको घुमा के भी पूछ सकते हैं कि वुड पल्प को वुड से कन्वर्ट करने के लिए कौन सी प्रोसेस हम यूज़ करते हैं। तो ये आपके सामने ऑप्शंस हो सकते हैं, तो आपको ये थोड़ा सा ध्यान में रखना है। अब यहाँ पर क्या रहता है कि वुड पल्प वो भी वो वाला यूज़ करा जाता है जिसमें आपका प्योर सेलुलोज के फाइबर्स अवेलेबल होते हैं। जिस वुड में प्योर सेलुलोज के फाइबर्स अवेलेबल होते हैं, जिससे हमको वुड पल्प बनाना है, वुड पल्प में हमें सेलुलोज का अमाउंट ज़्यादा चाहिए है, तो उसके लिए हम ये क्राफ्ट प्रोसेस यूज़ करते हैं। इसके बाद में नेक्स्ट टर्म है आपका वाइट लिकर। अब ये वाइट लिकर क्या होता है, ये तो आपका टॉक्सिको का पोर्शन हो गया, ऐसा नहीं है। ये आपका बेसिकली वाइट लिकर क्या होता है, ये एल्केलाइन सॉल्यूशन होता है और बेसिकली स्ट्रॉन्ग एल्केलाइन सॉल्यूशन होता है। और यहाँ पर इम्पॉर्टेंट ये चीज़ है कि वाइट लिकर का कॉम्पोजिशन क्या होता है, तो इसका कॉम्पोजिशन होता है सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कि NaOH and sodium sulphide. ठीक है, तो पहली बात तो ये हो गई कि जो वाइट लिकर है ये एक तरह का स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन सॉल्यूशन है, जो किस चीज़ का सॉल्यूशन है आपका NaOH and sodium sulphide. इसका यूज़ कहाँ पे करते हैं, जो क्राफ्ट प्रोसेस होती है उसके फर्स्ट स्टेज में यूज़ करा जाता है, जहाँ पर जो लिग्निन होता है और जो हेमीसेलुलोज होता है, ठीक है, लिग्निन और हेमीसेलुलोज को सेपरेट करने के लिए, इनको अलग-अलग करने के लिए सेलुलोज फाइबर से, मतलब कि लिग्निन है और हेमीसेलुलोज है, तो इन दोनों को सेलुलोज फाइबर से अलग करना है हमें, ताकि हमारा जो वुड पल्प है वो प्योर सेलुलोज फाइबर का बन पाए। तो उसके लिए हम यूज़ करते हैं ये वाइट लिकर। तो वाइट लिकर की हेल्प से हम वुड को वुड पल्प में कन्वर्ट कर पाते हैं, जहाँ पर वुड पल्प हमें प्योरली सेलुलोज का बना हुआ मिल पाता है। वाइट लिकर क्या है, स्ट्रॉन्ग एल्कलाइन सॉल्यूशन है, जिसका यूज़ आपका लिग्निन और हेमीसेलुलोज को सेलुलोज से अलग करने के लिए किया जाता है। और दूसरी चीज़, इसका केमिकल कॉम्पोजिशन क्या है, NaOH And sodium sulphide. तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये चीज़ों को आपको बहुत अच्छे से ध्यान में रखना है। ये कुछ ऐसे इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं जो बहुत ज़्यादा स्टडी करने के बाद में आपको मिलेंगे। जनरली ये questions आपके एग्जाम में देखने को नहीं मिलते हैं, बट यहाँ से जैसे कि काफ़ी सारे ऐसे टर्म्स आपको कुछ यूनिक से, कुछ डिफरेंट से टर्म्स आपको आपके पेपर में मिल जाते हैं, तो वो आप सोचते हैं ये तो कुछ अलग सा आ गया। वो अलग सा नहीं होता है, वो इसी में से कहीं से कहीं कुछ ना कुछ मिल जाता है, ठीक है। तो इसी वजह से ये जो वीडियोस मैं फैक्ट वाले बना रही हूँ, ये कुछ स्पेशलाइज्ड वीडियोस है जहाँ पर कुछ इन डेप्थ इन्फॉर्मेशन यहाँ पर मैं आपके साथ में शेयर कर रही हूँ, ठीक है। तो उम्मीद करती हूँ यहाँ तक आपको समझ में आ गया होगा। अब अपने नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे जहाँ पर कुछ और इंपॉर्टेंट चीज़ों को हम डिस्कस करेंगे। सो, अभी इस वीडियो को करते हैं एंड, मिलेंगे अपने नेक्स्ट वीडियो में। बाकी इसकी जो पीडीएफ, बेसिकली पीडीएफ में कुछ था नहीं, पॉन्टीन और पैचियल हैमरेज से बाकी सब कुछ मैंने लिखा था, तो आप लोग इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। और अगर वीडियो पसंद आ रहा है तो लाइक ज़रूर से कर देंगे और शेयर करना मस्ट है ताकि सभी तक ये वीडियो पहुंच जाए और सभी लोग अपनी प्रिपरेशन बहुत अच्छे से कर पाएँ। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लेंगे, बेल आइकन प्रेस कर लेंगे for daily updates. And thank you so much for joining me here.